हलो दोस्तों नमस्कार स्वागे थे आप सभी का दोस्तों FOMC मीटिंग का अनॉसमेंस पॉजिटिव रहा उसके बावजूद भी यहां पर मार्केट पूरी तरीके से गिरा मतलब लोगों का एक्सपेक्टेशन था कि आज मार्केट पॉंप लेगा क्योंकि अल्टिमेटली CPI अब बावजूद हमें यहां पर बिटकोइन जैसे कि आप देख सकते हो तूटके 17700 इससे नीचे आ चुका है कही ना कहीं अगर हम बात करेंगे पूरी तरीके से मार्केट पे रेड्जान बनावा और इस वीडियो में बात करेंगे कोड़ाओ की कोड़ाओ की बहुत पीछे का दो रहें दोस्तों पहला रही स घंधूराओ यहां फ़यार्श के पर की कौत यहिकर ऐस दोस्तोत यह डिप सब्सक्राइब दोस्तों वह थी तरीके से वेच्टा हुआ कुछ दिनों में तो वहिए बात करेंगे वेब को लेखे और एक बैड निउस है वेब ब्रेक्स साइलेंस ओवर डेक्सा इन्वेस्टिगेशन युवेज इन इस्टेबल कॉइन फैल्स टू रिपेज मतलब यहां पर वेब को लेकर बहुत कुछ चल रहा है जो नेक्स्ट लूना यहां पर बन सकता है वे क्रिप्टो मार्केट का यहां पर उमीद था कि 50 वेसिस पॉइंट पर आएगा जिसके करण अल्टिमेटली जो पॉजिटिव इंपेक्ट था वो नेगिटिव इंपेक्ट पर बदल गया जो एक्सपेक्टेशन रहे ते उसी प्राइस पॉइंट पर आया अगर थोड़ा औ इंट्रेस्ट रेट का प्राइस या फिर एफम से मिटिंग या फिर सीप डेटा आता है मार्केट या फिर उपर जाता है थोड़ा बहुत या फिर नीचे जाता है अब उपर जाता है in the कुछ टाइम आपको यहां पर देखना पड़ेगा और वेट करना पड़ेगा कि किस तरीके से मुमेंट लेता है अब बात करेंगे दोस्तों दूसरे अपडेट्स की सबसे पहला दोस्तों वह भी ग्लोबल एंड बोन की लिश्टिंग की वह भी ग्लोबल पर बात चल रहा है म करेंगे दोस्तों यहां पर ट्रस्ट वालेट के छो ट्रस्ट वालेट ने फईनली को अल्लिए पर मल्टी चैन सपोर्ट किया है उत्रस्च आप स्वाप इंटिग्रेशन विद थौर चेन अब आप इजीली स्वाप कर सकते हो बीटी सी एथर एम बीन भी वर्ष्ट डी किसी भी पेर पर हो ट्रस्ट अलट पर आप इजली स्वाप कर सकते हैं तो ट्रस्ट अलेट यूजर के लिए काफी अच्छा है और अल्टिमेटली बह बात करेंगे इस वीडियो में उससे पहले धूस्तो A5 का बहुत बड़ा अब informat campe कोड़ाओ एक अच्छा प्रोजेक्ट वेरिफाइड प्रोजेक्ट बन चुका है over the time and कोड़ाओ की अगर mainnet की launch की बात करेंगे क्योंकि जो edit होना था ये mainnet launch को लेके है देख सकते हो the time much outed audited announcement here we are thrilled to announce that the successfully complete of smart contract security and कोड़ाओ they are approached to mainnet launch full report यहाँ पर मतलब partnership announcement कोड़ाओ ने यहाँ पर midas NFT के साथ partnership किया है and partnership करते ही midas NFT marketplace में कोड़ाओ का जो NFT था पूरी तरीके से sold out हो चुका है मतलब completely कोड़ाओ का जितना NFT था वो खतम हो चुका है first free sale round में तो आप समझ सकते हो कोड़ाओ का कितना demand यहाँ पर बन चुका है आने वाले दिनों पर कितना expectation रखा जाए अब बात करेंगे दोस्तों कोड़ाओ को लेके कुछ दूसरी major update की total supply क्या है कोड़ाओ की तो 2.1 million का कोड़ाओ का total supply है जिसमें से current time minting हो चुका है circulating पर 5.525 million total अगर हम देखेंगे current price की बात करेंगे कोड़ाओ की तो अब देख सकते हो total minted token यहाँ पर 33.74 मतलब हम expectantly आपर मान सकते है 34 coins है जिसका estimated value अगर हम निकालेंगे तो अब देख सकते हो 0.404945 BTC अब यह जो 0.404945 BTC का अगर हम डॉलर पर calculate करेंगे estimated price तो 0.888 डॉलर के आसपास आता है and कोड़ाओ की अगर हम बात करेंगे pricing की तो आज के date में कोड़ाओ का price बन जाता है 0.025 मतलब core coin का price यहाँ पर बनता है 0.025 डॉलर तो काफी अच्छा price point निकल गया रहा है ultimate पर अच्छा कासा price point पर है अभी देखते हैं आने वाले दिनों पर दोस्तो और क्या देखने मिलता है कोड़ाओ पर और किस price moment पर यह listing देता है तो ultimately कोड़ाओ के लिएक काफी अच्छा positive updates है market का condition थोड़ा बहुत खराब है थोड़ा बहुत positive है बट ultimately कुछ scenario आपर के लिए नहीं है आने वाले दिनों पर साइद यह सब कुछ देखने मिले तो आज के वीडियो को दोस्तों एंपर close करते हैं फिर एक नए वीडियो भी लेंगे तब तक लिए नमस्कार